अफेयर्स जो कि UPPCS के दृष्टिकोण से बनाया गया है, हम लोग UPPCS हम लोग इसे कवर कर रहे हैं। इसके दो पार्ट कवर हो चुके हैं, फर्स्ट कवर हो चुका है, सेकंड कवर हो चुका है। इसका फ़ायदा BPSC exam में इक्वली है, तो अगर आप दोनों एग्ज़ाम को फोकस कर रहे हैं, साथ में RO को भी अगर आप फोकस कर रहे हैं, मतलब BPSC RO, ये दोनों एग्ज़ाम में भी ये इक्वली एडवांटेजियस है, बट मेन फोकस हमारा है UPPCS पर। फर्स्ट पार्ट में हमने क्या क्या कवर कर लिया है? पेरिस ओलंपिक, केंद्रीय बजट और आर्थिक समीक्षा। इसके अलावा रामसर कन्वेंशन भी कवर हो चुका है फर्स्ट पार्ट में। सेकेंड पार्ट में क्या क्या कवर किया जा चुका है? सो सेकेंड पार्ट में ICC T20 world cup, Lok Sabha चुनाव, भारत रत्न, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियाँ, इसके अलावा राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख अद्यतन, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पहलें, चर्चित पुस्तकें। यहाँ तक हमने सेकेंड पार्ट में कवर किया है। अब आज हम क्या करेंगे, यहाँ से ये जो हमारा सेक्शन है इसे हम आज थर्ड पार्ट में कवर करेंगे। तो सॉरी, ये थर्ड पार्ट समारोह एवं महोत्सव भी कवर हो चुका है सेकेंड पार्ट में। थर्ड में हम कवर शुरू करेंगे दिवस एंड थीम से, यहाँ से हम शुरू करेंगे थर्ड पार्ट में। एक और बात, आप में से कुछ बच्चों ने पूछा कि हमने 30 सितंबर तक की डेट लिख के क्यों दी कि करंट अफेयर्स इसमें कवर होगा। रीज़न, अभी तो 30 अगस्त तक इसमें कवर है। सितंबर के एडिशनल करंट अफेयर्स में <clears throat> हम आपको एक एक्स्ट्रा वीडियो बनाकर, तो हम ये 4 पार्ट में, 4 पार्ट में इसे पूरा कर देंगे। पांचवा पार्ट जो हमने लिखा है उसमें सितंबर का अलग से सारा करंट अफेयर्स कवर हो जाएगा डिटेल्ड। इसके अलावा इकोनॉमी का जो आर्थिकी आता है वो कवर किया जाएगा एंड मिनरल सर्वे कवर किया जाएगा। NCERT summaries आपको मिलेंगे हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में। अभी पहले इंग्लिश में मिलेगा, उसके बाद हिंदी में मिलेगा। तो अगर ये सारी चीज़ें आप फोकस कर रहे हो ना, तो आप आराम से 140 150 मार्क्स तक अपने आप को, 140 से 150 मार्क्स तक अपने आप को टारगेट कर सकते हो। ठीक है, चलो बातें हुई बहुत, अब हम आते हैं अपने पॉइंट पर। <clears throat> हाँ, एक और बात मैं थोड़ी सी करना चाहूँगा आपसे कि टॉपिक वाइज अगर आप UPSC या UPPSC में आंसर राइटिंग करना चाहते हो मेंस के लिए, तो उसके लिए जिन नंबर्स पे आप हमसे बात करते हो इन्हीं नंबर्स पे आप फोकस कांटेक्ट करके topic wise answer writing UPSC mains, UPPSC mains, UPSC prelims, topic wise MCQs and UPPCS की भी टेस्ट सीरीज, ये सारी चीज़ों के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। हमारा ऐप है the conceptual IAS, जो आप प्ले स्टोर से पा सकते हो। ठीक है, सो आते हैं हम आज के टारगेट पर। ओके, <clears throat> समारोह एवं महोत्सव, ये यहाँ से हमें शुरू करना है, समारोह महोत्सव। So this is third part.
Third part, how we are, हम लोग किस तरह से अलग हैं दूसरे किसी प्लेटफॉर्म से, कि हम लोग इसमें एक्सप्लेनेशन लेके चलते हैं, जैसे geography, environment, economy, polity, IR, जो उसकी इंटरप्रिटेशंस हैं जो एग्जाम के लिए रिलेवेंट हैं, तो वो इंटरप्रिटेशन हम लोग लेके चलते हैं, उसकी व्याख्या की जाती है। तो आपको निश्चित तौर पर जो अपने मार्क्स सॉलिडिफाई करने, फिक्स करने हैं, तो उसका सबसे अच्छा तरीका है the conceptual IAS। चलो शुरू करते हैं। समारोह और महोत्सव और उनके आयोजन स्थल कहाँ कहाँ ये आयोजित होते हैं। Uttar Pradesh fire safety expo and conference, fire safety expo and conference less important, Greater Noida. जब हम लेस कहते हैं तो लेस है, क्योंकि वो एग्जामिनेशन पर रिसर्च प्रॉपर किया जा चुका है हमारी टीम के द्वारा और उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि किस किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा इस पर परेशान नहीं होना। सौश्रुतम इग्नोर। विधि एवं न्याय मंत्रालय द्वारा जागरूकता पर दूसरे क्षेत्रीय कार्यक्रमों में हमारा संविधान हमारा सम्मान आयोजित। देखो, आपको ये पता होना चाहिए कि इसका जो क्षेत्रीय कार्यक्रम है इसका टाइटल क्या है, हमारा संविधान हमारा सम्मान, ये प्रयागराज में है, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। 102nd यानी कि 102 अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस के अवसर पर सहकार से समृद्धि कार्यक्रम कहाँ हुआ? गांधीनगर में, मार्केट, ठीक है। Toy biz B2B international expo, Pragati Maidan, Delhi, and this is important, ठीक है। ग्लोबल इंडिया शिखर सम्मेलन New Delhi, no. Fleet awards Visakhapatnam, no. 27वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन Nashik, not so much. Atmanirbhar Bharat Utsav 2024, ये इंपॉर्टेंट है, नई दिल्ली। एक बात आप ध्यान रखना, नई दिल्ली अगर इंडिया का कोई मैटर है तो, स्टेट का कोई मैटर है तो लखनऊ, इनको आप ईजिली फोकस कर सकते हो। तो इससे आपको फ़ायदा ये मिलेगा कि जो दूसरे किसी लोकेशन में कोई प्रोग्राम ऐसे हुए हैं, कार्यक्रम ऐसे हुए हैं, तो वो आपको याद करना आसान हो जाता है कि अगर वो दिल्ली नहीं, अगर वो लखनऊ नहीं है, ठीक है। उत्तर पूर्वी महोत्सव 2024 के पहले संस्करण का, अब ये पहला संस्करण है ना, तो नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल्स नई दिल्ली, थोड़ा सा फोकस कर सकते हैं। इंडिया इंटरनेशनल ज्वेलरी नहीं, भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो, इसको ध्यान देंगे थोड़ा सा, नई दिल्ली। अंतर्राष्ट्रीय पर्पल उत्सव गोवा। इंडस फूड 2024 के 7वें संस्करण का आयोजन हुआ ग्रेटर नोएडा में, तो आपको इसमें यह भी पता होना चाहिए कि ये कौन सा संस्करण है, ठीक है, इंडस फूड। और कला उत्सव 2023-24 का आयोजन नई दिल्ली में, not so much. Bharat अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन फरीदाबाद हरियाणा में, तो अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव है, निश्चित इंपॉर्टेंट है। विंग्स इंडिया Begumpet हवाई अड्डा हैदराबाद, not so much. अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव नहीं, बीकानेर में है हुआ। Maharashtra MSME defence expo Pune no. Bharat Tex 2024 Delhi. BSA expo 2024 Delhi. Bharat mobility global expo Bharat Mandapam no. Uttar Pradesh international trade expo, इसको आप फोकस करो और इसे यूपी टेक्स भी लिख के आ सकता है, इंपॉर्टेंट। लखनऊ इंपॉर्टेंट। वाजिद अली नहीं। वैश्विक आध्यात्मिक महोत्सव ध्यान देंगे, कान्हा शांतिवनम हैदराबाद। <clears throat> चपचार कूट महोत्सव 2000, तो ये चपचार चूंकि अपने आप में नाम यूनिक है, इसे थोड़ा सा ध्यान देंगे। मिजोरम। तवी महोत्सव जम्मू एंड कश्मीर। पांचवा अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव इंपॉर्टेंट, कोलंबो निश्चित इंपॉर्टेंट है। 11वां अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली महोत्सव नो। ताज महोत्सव आगरा नो। भारत रंग महोत्सव मुंबई नो। KVIC द्वारा श्री राम महोत्सव और खादी संवाद का आयोजन झुम्पा गांव हरियाणा। इसमें आपको ये भी याद होना चाहिए कि KVIC ने इसको ऑर्गेनाइज किया था, ठीक है। Know your army festival important. Surya खेल परिसर लखनऊ, इसे डबल इंपॉर्टेंट मान के चलो, ठीक है। तो त्रिशूर पूरम उत्सव नो। अटकुट्टल पोंगल वार्षिक no. Mobile world congress Thiruvananthapuram, ये इंपॉर्टेंट है। मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस, सॉरी ये है बार्सिलोना स्पेन में, ये इंपॉर्टेंट है। Okay. Vibrant Gujarat global trade show 2024 Gandhinagar no. अगर आप क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हैं तो इसे पॉज करेंगे और क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। आराम से क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे, इसे कहीं भी रोक सकते हैं लाइक this. नीचे आपको आंसर मिलेंगे और आप अपने आंसर मैच कर सकते हैं। फाइन। दिवस और थीम, हम इस पे फोकस करेंगे अब। <clears throat> तो विश्व शरणार्थी दिवस कब होता है? देखो दिवस एंड थीम में कौन इंपॉर्टेंट होते हैं, एक बार पहले आप इस कॉन्सेप्ट समझ लीजिए तो आपके लिए थोड़ा सा ईजी हो जाएगा ये समझना कि कौन से दिवस और थीम इंपॉर्टेंट होते हैं। तो सबसे पहले हमको ये पता होना चाहिए कि कौन कौन से डेज होते हैं जो इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर आपको एक जनरल अंडरस्टैंडिंग लेनी है तो एक बात मान के चलो कि जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड होते हैं, पर्यावरण से, वो इम्पोर्टेंट होते हैं एक। दूसरा, अगर इंडिया किसी इंटरनेशनल प्रोग्राम में पहल कर रहा है तो वो इम्पोर्टेंट होता है। मतलब भारत अगर किसी प्रोग्राम की पहल कर रहा है तो फिर वो प्रोग्राम, उससे संबंधित थीम, उसकी तिथि, उसकी लोकेशन सब इम्पोर्टेंट होते हैं। इसके अलावा कोई चीज़ अगर भाषा हिंदी से रिलेटेड है इम्पॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश की एग्ज़ाम में तो निश्चित इम्पॉर्टेंट है, because Hindi इस प्रदेश में 100% लोगों की मेन भाषा है। दूसरा, अगर कोई बीमारी से संबंधित है और अगर उस बीमारी में भारत सरकार या प्रदेश की सरकार कोई प्रोग्राम चला रही है, ठीक, तो वो निश्चित इम्पोर्टेंट है। और कोई भी ऐसा प्रोग्राम जिसमें गवर्नमेंट बड़े अमाउंट में फंड खर्च कर रही है, पैसा, तो वो इम्पोर्टेंट है, ठीक। प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर और बड़े ब्यूरोक्रेट्स ने, राष्ट्रपति महोदया ने, एंड इसके अलावा अगर सुप्रीम कोर्ट के CJI ने, इलेक्शन कमिश्नर ने, CAG ने, अटॉर्नी जनरल ने अगर किसी डे स्पेसिफिक में कोई ख़ास बात कही है तो वो भी डे इम्पोर्टेंट होता है। इस बैकग्राउंड में हम इन बातों को समझेंगे, ठीक है। तो शरणार्थी दिवस, एवरीवन is welcome, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसकी तारीख से, 20 जून, एवरीवन is welcome. राष्ट्रीय पठन दिवस, रीडिंग is no. अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस, ये कभी न कभी एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा, 6 जुलाई 2024 को। अमित शाह इसके मिनिस्टर हैं सहकारिता विभाग मंत्रालय के। Cooperative build a better future for all, ध्यान रखना इसको, ठीक है। विश्व जनसंख्या दिवस, ये तो बहुत फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है, 11 जुलाई, भूलना ही नहीं चाहिए। और इसका थीम भी याद रखना, to leave no one behind, count everyone, ठीक। हेपेटाइटिस इंपॉर्टेंट है, 28 जुलाई, it's time for action. अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस इंपॉर्टेंट, कॉल फॉर एक्शन, ये और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 29 जुलाई और कॉल फॉर एक्शन, ठीक। वैश्विक परिवार दिवस, family day, not so much. अंतर्राष्ट्रीय mind body wellness, no. Braille दिवस इंपॉर्टेंट है, 4 जनवरी, और इसकी जो थीम है empowering through inclusion and diversity. Hindi दिवस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 10 जनवरी। अब कुछ कुछ आपको टेक्निक लगानी पड़ेगी याद करने के तरीके में, ठीक है। तो आप इसको कैसे याद करोगे कि 10 जनवरी को हिंदी दिवस है? आपको कोई तरीका ढूंढना पड़ेगा कि 10 जनवरी को हिंदी दिवस है, 10 जनवरी को क्या है, कमेंट करके बताओ, अभी आपको पता चल जाएगा। युवा दिवस 12 जनवरी को, ठीक है। माई भारत विकसित भारत 2027 by youth for the youth, ठीक है। पर्यटन दिवस कह सकते हैं थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, 25 जनवरी। Sustainable journey, timeless memories. राष्ट्रीय मतदाता दिवस बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि चुनाव भी हुए हैं अभी नेशनल लेवल पे, 25 जनवरी, यानी कि 26 जनवरी के ठीक पहले आप मतदाता बनो, वोटिंग करो और 26 जनवरी को लड्डू खाओ, है ना। Nothing like voting, I vote for sure, ये इसकी थीम है और इसको याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है।
अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस सर्टेनली इंपॉर्टेंट है 24 जनवरी को। और लर्निंग फॉर लास्टिंग पीस, स्वच्छ ऊर्जा, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी कभी न कभी जरूर पूछा जाएगा, क्योंकि हम इससे फ्यूचर के बारे में बात करते हैं। क्लीन एनर्जी के बारे में जब भी बात करेंगे तो ये फ्यूचर से रिलेटेड है। 26 जनवरी आसान है ना, स्वतंत्रता दिवस से जुड़ा हुआ, वो रिपब्लिक डे से जुड़ा हुआ मैटर है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क 26 जनवरी को, कस्टम इंगेजिंग नो नो। विश्व उष्णकटिबंधीय रोग यानी कि world neglected tropical disease day, देखो अभी तक तो ये कभी नहीं पूछा गया, but I think it is important, क्योंकि इसको प्राइम मिनिस्टर ने कई जगह जाके बोला हुआ है, यूनाइट एक्ट एलिमिनेट। कुष्ठ रोग 28 जनवरी, वीट लेप्रोसी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी 2024 को। रामसर में क्या हुआ था जरा बताइए कमेंट करके। Wetland and human wellbeing. Cancer 4 February. सुरक्षित इंटरनेट, अब ये इंपॉर्टेंट है, 6 फरवरी 2024। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस वेरी इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में आएगा। इंडिजिनस टेक्नोलॉजी फॉर विकसित भारत, यूनानी नहीं, दलहन इंपॉर्टेंट है, 10 फरवरी 2024 को, ठीक है। Pulses nursing soil and people, एक बात बताओ, पल्स रिसर्च इंस्टीट्यूट या दलहन से संबंधित जो रिसर्च संस्थान उत्तर प्रदेश में है वो कहाँ है, कमेंट करके बताओ तो जरा। राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस, artificial intelligence productive engine for economic growth 12 February, बहुत ज़्यादा नहीं है। रेडियो दिवस नहीं। सामाजिक न्याय इंपॉर्टेंट है 20 February. Bridging gap building alliances, विश्व मातृभाषा दिवस बहुत इंपॉर्टेंट है 21 February. Multilingual education is a pillar of intergenerational learning. Scout नहीं, हाँ ये इंपॉर्टेंट है। क्या? शून्य भेदभाव 1 मार्च, 1 March, to protect everyone's health protect everyone's right. नागरिक सुरक्षा मार्च 1, ये अमंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अमंग मोस्ट इंपॉर्टेंट। विश्व वन्य जीव दिवस 3 March. Connecting people and planet, exploring digital innovation in wild life conservation. राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस 4 मार्च। महिला न्यायाधीशों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 10 मार्च। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस very important. Invest in women accelerate progress. विश्व उपभोक्ता अधिकार, fair and responsible AI for consumer 15 March. और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च। दिमाग लगाओगे तो याद हो जाएगा।
नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई दिवस, नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई, चूँकि नदियाँ सूख रही हैं तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान देंगे। वाटर फॉर ऑल 14 मार्च। अंतर्राष्ट्रीय गणित 14 मार्च, प्लेइंग विद मैथ। खुशी के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस, तो खुशी के लिए मनाओ 20 मार्च। विश्व वानिकी दिवस इंपॉर्टेंट है, forest and innovation, new solution for better world, forestry day है ना, वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे। गौरैया दिवस 20 मार्च। कविता दिवस 21 मार्च। टीवी इंपॉर्टेंट है 24 मार्च। जल दिवस बहुत इंपॉर्टेंट है 22 मार्च। दो दो लोटे पानी पियो या दो दो ग्लास पानी पियो, 2 2 22 हो गया ना, ठीक, इंपॉर्टेंट। Water for peace. मौसम विज्ञान, front line for climate action और at the front line for climate action 23 March. Earth hour, ये आ सकता है, इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, 23 March earth hour. Uniting for our one shared home. विश्व स्वास्थ्य दिवस important 7 April. My health my right. राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस इंपॉर्टेंट है 24 अप्रैल को, ठीक है। पृथ्वी दिवस इंपॉर्टेंट है 22 अप्रैल को। होम्योपैथी नहीं, विरासत लिटिल बिट 18 अप्रैल। अंग्रेजी भाषा नहीं। मलेरिया दिवस इंपॉर्टेंट है 25 April. Accelerating the fight against malaria for a more equitable world. विश्व बौद्धिक संपदा दिवस, बौद्धिक संपदा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी 26 अप्रैल। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस 1 मई, ensuring work place safety and health amidst climate change. अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस ये तो पता ही होगा, बहुत पॉपुलर है। अस्मा 7 मई। अंतर्राष्ट्रीय नर्सेस 12 मई। अंतर्राष्ट्रीय नर्सेस का क्या फ्लोरेंस नाइटिंगेल से कुछ रिलेशन है क्या? अगर आपने कभी फ्लोरेंस नाइटिंगेल के बारे में पढ़ा है तो कमेंट करके बताओ। अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस फैमिली 15 मई। अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय 18 मई। जैव विविधता इंपॉर्टेंट यानी कि biodiversity, be the part of the plan 22 May, 22 May, 22 May जैव विविधता। मधुमक्खी 20 मई। प्रेस फ्रीडम इंपॉर्टेंट है 3 मई, ठीक है। A press for the planet, journalism in the face of the environment crisis. विश्व पर्यावरण दिवस one of the most important June 5, land restoration, desertification and drought resilience.
विश्व खाद्य सुरक्षा फूड सिक्योरिटी 7 जून। अंतर्राष्ट्रीय आलू खाओ आगरा जाओ 30 मई, हार्वेस्टिंग डाइवर्सिटी फीडिंग होप। विश्व महासागर दिवस important 8 June, June 8 awakening new depth, सागर बहुत गहरे होते हैं ना, इसलिए न्यू डेप्थ। अंतर्राष्ट्रीय योगा 21 June, yoga for self and society. So again आप लोग कुछ क्वेश्चन सॉल्व करो, आपको यहाँ पे आंसर मिल जाएंगे, ठीक है। ओके, कुछ संधि और समझौते आइए देखते हैं। कौन समझौता कर रहा है वो इधर है, और उसके उद्देश्य क्या है इधर है। जो इम्पोर्टेंट होंगे हम उनको फोकस करेंगे, जो इम्पोर्टेंट नहीं होंगे हम उनको छोड़ देंगे। इसरो, नासा और एक्सियोम स्पेस के मध्य जो समझौता हुआ है ये इम्पोर्टेंट है। तो क्या हुआ है, इसरो ने अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन ISS के संयुक्त मिशन के लिए इस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। गगनयान मिशन के अंतर्गत प्रशिक्षण ले रहे हैं चार, कितने चार, ये फैक्ट तुमको शायद और कहीं ना मिले। चार अंतरिक्ष यात्रियों में से एक गगनयात्री नासा के सहयोग से ISS की यात्रा करेगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। राष्ट्रीय ध्रुवीय एवं समुद्री अनुसंधान केंद्र तथा गार्डन रीच से बिल्डिंग इंजीनियर्स नहीं, यूपीडा और मिधानी समूह, ये डिफेंस कॉरिडोर, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर और डिफेंस टेस्टिंग इंफ्रा की स्थापना हेतु समझौता हस्ताक्षरित किया गया। पेरू सेंट्रल बैंक नहीं इंपॉर्टेंट है, नहीं ये इंपॉर्टेंट है। इसमें एक खास बात है, वो ये पेरू सेंट्रल बैंक और NPCI National Payment Corporation of India के बीच अग्रीमेंट हुआ है। क्यों? पेरू में UPI payments को बढ़ावा देने हेतु ये दक्षिण अमेरिका में पेरू भारत के NPCI की इस तकनीक को अपनाने वाला पहला दक्षिण अमेरिकी देश बन गया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में आएगा, ठीक, याद कर लेना इसे। पेरू दक्षिण अमेरिका में पहला देश है जो UPI के माध्यम से पेमेंट को स्वीकृत करता है अब, या कहते हैं करेगा। NHPC limited, Norwegian company Messrs Oceansun के मध्य समझौता हुआ है, काहे के लिए? फ्लोटिंग जल प्रवाह के लिए, ठीक, बस इतना ही पता होना चाहिए। खनन मंत्रालय व शक्ति सस्टेनेबल एनर्जी फाउंडेशन नहीं। एरिक्सन इंडिया, IIT Kanpur और Foundation for Innovation and Research Science and Technology यानी कि FIRST first, इन्होंने मोबाइल वित्तीय सेवाएं वित्तीय सेवाओं एवं फिनटेक सॉल्यूशंस में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए किया है। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है चूँकि इसमें IIT Kanpur engage है और IIT Kanpur UP में है, इसलिए। हाँ, प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग कंबोडिया नहीं, BPCL व नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नहीं। भारत और बुल्गारिया के ऑडिट संस्थानों के मध्य समझौता हुआ है। देखो, इंडिया में ऑडिट का जो स्ट्रक्चर है वो स्ट्रांग है, इसलिए दोनों के देश में ऑडिटिंग के लिए सहयोग बढ़ाने और मध्यस्थता बढ़ाने के लिए प्रयास चल रहे हैं। तो बुल्गारिया का नाम आप याद कर लेना ऑडिटिंग के लिए। IIT Delhi और सशस्त्र सेना AFMS चिकित्सा सेवा, इन्होंने क्या अग्रीमेंट किया है? सहयोगात्मक अनुसंधान और प्रशिक्षण के लिए, कोई खास नहीं है। भारत एवं पेरू में निवेश और व्यापार बढ़ाने के लिए, तो पेरू में UPI चलेगा तो व्यापार बढ़ेगा। नो। भारत और गुयाना में लाइन ऑफ क्रेडिट समझौता, भारत से डॉर्नियर 228 विमानों को ऋण सहायता के लिए। इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि लाइन ऑफ क्रेडिट होता क्या है। देखो, जब एक कंट्री दूसरी कंट्री को, let's say India दूसरी कंट्री को एक्सपोर्ट करती है, तो यहाँ पे गुयाना को एक्सपोर्ट करती है, तो कायदे से गुयाना ने भारत को डॉलर देने चाहिए। लेकिन अगर भारत ये बोल दे कि कुछ एक्स अमाउंट तक, let's say 100 million तक आपको पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, आप सामान परचेज करो और एक सर्टेन पीरियड के बाद, let's say 1 year या मैच्योरिटी पीरियड कुछ भी, उसके बाद आप पेमेंट कर देना, या इतने टाइम के अंदर आप पेमेंट कर देना, तो वो जो टाइम ड्यूरेशन होता है ना, उसे ही लाइन ऑफ क्रेडिट कहते हैं। मतलब इमीडिएटली गुयाना ने भारत को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। समझ आया? तो गुयाना याद रखना, ये जितना छोटा देश है उतना इम्पोर्टेंट भी है, और इम्पोर्टेंट उतना ज़्यादा है, मुझे ये बोलना चाहिए, ठीक है। देश ज़रूर छोटा है क्योंकि यहाँ पे इंडियंस बहुत हैं, इसलिए इम्पोर्टेंट है। कुछ और बातें, हाँ, चूँकि ये मुद्दा इम्पोर्टेंट है इसलिए हम पहले ही समझ लेते हैं मुद्दा क्या हुआ। उचित मूल्य की दुकानें, जिसे फेयर प्राइस शॉप कहते हैं, ठीक है, के डीलरों के सामने आने वाली कौशल विकास की चुनौतियों को से निपटने के लिए खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग, फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन विभाग ने कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय के अंतर्गत राष्ट्रीय उद्यमिता, लघु व्यवसाय और विकास के साथ समझौता किया है। देखते हैं कुछ और। रक्षा मंत्रालय व हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हाल ने भारतीय नौसेना हेतु 25 डोर्नियर विमानों को अपग्रेड करने के लिए किसके साथ अग्रीमेंट है? हाल के साथ। विदेश व्यापार महानिदेशालय DGFT तथा DHL ये क्या कर रहे हैं? ये लक्ष्य ई कॉमर्स चैनलों के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में संभावनाओं का पता लगाने और DGFT निर्यात केंद्र पहल के अंतर्गत 76 चिन्हित जिलों में क्षमता निर्माण, प्रशिक्षण और कार्यशालाओं का संचालन करेंगे। देखो DGFT तुम्हें याद रहेगा, एक्सपोर्ट के लिए ये याद रहेगा, कितने जिलों में, ये नंबर याद रखना। स्टेट एग्जाम्स का यही मैजिक है जो UPSC से अलग करता है कि यहाँ छोटे छोटे नंबर पूछे जाते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भारतीय रिजर्व बैंक और बैंक ऑफ इंडोनेशिया द्विपक्षीय लेन देन हेतु स्थानीय मुद्रा के उपयोग, मतलब स्थानीय मुद्रा मतलब जो हमारे देश में रुपये है उनके देश की जो भी स्थानीय मुद्रा है। आप लोग क्या पता लगा कि मुझे बताओगे कि इंडोनेशिया की करेंसी क्या है? कमेंट सेक्शन आपके लिए है, ब्लास्ट कर दो। भारत एवं भूटान के मध्य खाद्य सुरक्षा हेतु, not so much important. रक्षा मंत्रालय वो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड MK3 34 उन्नत किस्म के हेलीकॉप्टरों का, not so much. हाँ, ये इस तरह चलता रहता है, ये साल में इस तरह की 10 न्यूज़ तो केवल हाल के साथ आ जाएंगी, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय मॉस्पी के अंतर्गत प्रशिक्षण, देखो इसमें ना ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। मॉस्पी के तहत राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन NSSO, national sample survey office, सीधी बात यह है, वह इसरो के राष्ट्रीय रिमोट सेंसिंग सेंटर ने क्या अग्रीमेंट किए हैं? शहरी फ्रेम सर्वेक्षण को एनालॉग से डिजिटल मोड में, शहरी फ्रेम सर्वेक्षण को डिजिटल मोड में परिवर्तित किया जा रहा है। और बातें समझते हैं। भारत और European free trade association EFTA, European free trade agreement है ना, फ्री ट्रेड एसोसिएशन, इनके बीच में क्या हो रहा है ध्यान देंगे। व्यापार आर्थिक साझेदारी हेतु आइसलैंड, लिंक्टेस्टीन, नॉर्वे, स्विट्जरलैंड, ये देश इसमें व्यापार में साझेदारी हेतु EFTA में शामिल हुए हैं। कौन कौन से देश शामिल हुए हैं थोड़ा इसको बारीकी से याद रखना। IR से 9 से 10 क्वेश्चन आते हैं, ठीक, याद रहेगा। आइसलैंड और किसमें मैं बार बार फंस रहा हूँ बोलने में, लिक्टेस्टीन, नॉर्वे, स्विट्जरलैंड, ये चार। अच्छा, शिक्षा, स्वास्थ्य, कृषि जैसे क्षेत्रों में कृत्रिम बुद्धिमत्ता के उपयोग के लिए गूगल के साथ किस प्रदेश ने अग्रीमेंट किया है? महाराष्ट्र ने। इस तरह इसे याद कर सकते हैं। मॉस्पी no not MoSPI, केंद्रीय पत्तन पोत परिवहन एवं जल मार्ग और भारत प्रबंधन संस्थान यानी IIM Shillong के बीच में प्रथम गति शक्ति अनुसंधान पीठ की स्थापना हो रही है। चूँकि फर्स्ट है इसलिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारत और ताइवान के बीच में किस विषय में अग्रीमेंट है ये इंपॉर्टेंट है। प्रवासन एवं गतिशीलता समझौता। रक्षा मंत्रालय एवं Mazagon Dock Ship Building Limited MDL तट रक्षा के लिए 14 गश्ती नौकाओं का, नहीं इंपॉर्टेंट नहीं है। भारत और ओमान के बीच में क्या है मामला? सूचना प्रौद्योगिकी संस्कृति वित्तीय अपराधों से निपटने हेतु ओमान के साथ, तो आपसे पूछा जाए कि किसके साथ सांस्कृतिक संबंध की हिंदी पीठ की स्थापना, ये इंपॉर्टेंट है। हिंदी आ गया मतलब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। किसके साथ? ओमान के साथ। और ओमान की ज्योग्राफिक लोकेशन क्या है ये आप पहले से तैयार रख लेना, क्योंकि ऐसे मामले में IR के लिए जो मैपिंग के क्वेश्चन होते हैं वो इसी प्रकार से चूज किए जाते हैं या बनते हैं। कोल इंडिया लिमिटेड व राष्ट्रीय कौशल विकास निगम ने बहु कौशल विकास संस्थान की स्थापना हेतु अग्रीमेंट किया है। हाइड्रोकार्बन समझौता किसके साथ हुआ है? भारत का गुयाना के साथ। हज समझौता किस देश के साथ हुआ है? तो ये आसान है, Saudi Arab. Tata advance system limited व सैटेलॉजिक इंक ये निम्न भूकक्षा उपग्रह विनिर्माण हेतु अनुबंध किया है, ठीक है। लो अर्थ ऑर्बिट कहते हैं, तो अर्थ से जब बाहर निकलते हैं तो अराउंड 1000 कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं अगर वो 2000 है तो उसे लो अर्थ ऑर्बिट, उस हाइट को लो अर्थ ऑर्बिट कहते हैं। भारतीय नौसेना व इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने तकनीकी करते रहते हैं, छोड़ो, क्वेश्चन सॉल्व करो आप, आंसर आपको यहाँ मिल जाएंगे। अब कुछ चर्चित स्थल यानी कि प्लेसेस इन the news, ये इंपॉर्टेंट होता है। प्लेसेस इन the news, इससे एक क्वेश्चन आपको मिलेगा, दो हो जाए तो बड़ी बात नहीं, ठीक है। Places in the news important होता है। तो कौन सा स्थान और किस घटना या किस फैक्ट के लिए एसोसिएटेड है, हम उसके लिए फोकस करेंगे और इसे ढंग से करेंगे। ढंग से तो सारा ही कुछ करते हैं, इसमें हम वो ज़रूर फोकस करेंगे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको 2-3 बता दूंगा and there is high chance कि वहाँ से आपके क्वेश्चन बनेंगे। म्यूजियम ऑफ सॉल्यूशंस, इसलिए मैंने मुंबई पहले बोला। म्यूजियम ऑफ सॉल्यूशंस Manam chocolate factory Hyderabad, Noor restaurant Himachal Pradesh. कितने स्थान हो गए? एक मुंबई, एक हैदराबाद और एक हिमाचल प्रदेश। ये तीन जगहों पर टाइम मैगजीन द्वारा जारी की गई the world's greatest places of 2024 की सूची में शामिल भारतीय स्थल हैं। ये तीनों नाम याद रखना। Museum of solution Mumbai, Manam chocolate factory Hyderabad, Noor restaurant Himachal Pradesh. World level पे बहुत पॉपुलर है टाइम मैगजीन, जो कि the world's greatest places of 2024 में जो प्लेसेस हैं उनमें ये तीन भारत की ओर से हैं। ठीक। मनगढ़ धाम किस लिए? तो राजस्थान के बांसवाड़ा में है। पहली बात, आदिवासियों के लिए प्रमुख तीर्थ स्थल है। यहाँ भील प्रदेश बनाने की मांग की गई है, इसलिए ये इम्पोर्टेंट है, ये इम्पोर्टेंट है। राखीगढ़ी जो कि एक इंडस वैली साइट है, ये हड़प्पाई स्थल है जहाँ पे उत्खनन के दौरान सील की प्राप्ति हुई है। तो कहाँ से सील की प्राप्ति हुई है? राखीगढ़ी से। सिडनी not important because ये आईपीएल के फ्रेंचाइजी से रिलेटेड है। नालंदा विश्वविद्यालय जो कि राजगीर बिहार में है और इसका उद्घाटन किया है किसने? प्राइम मिनिस्टर और बिहार के चीफ मिनिस्टर दोनों ने मिलकर। पुष्कर सिंह धामी ने जोशीमठ का नाम पुनः परिवर्तित कर ज्योतिर्मठ कर दिया है। ठीक, जोशीमठ। ईबू ज्वालामुखी, ये इंपॉर्टेंट है। इंडोनेशिया में उपस्थित लगभग 127 सक्रिय ज्वालामुखी में एक हाल ही में उद्गार हुआ। ईबू ज्वालामुखी कहाँ पे है? इंडोनेशिया में, इंपॉर्टेंट। धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में है। तो Himachal Pradesh cricket association stadium ने भारत की पहली हाइब्रिड पिच का निर्माण नीदरलैंड की कंपनी के द्वारा किया है। क्या ये इंपॉर्टेंट है? बहुत ज़्यादा। क्यों? भारत में पहली हाइब्रिड पिच है इसलिए। देखो क्रिकेट से रिलेटेड चीज़ें भारत में इंपॉर्टेंट हैं, ये मान के चलेंगे, ठीक है। लक्ष्मण तीर्थ नदी कर्नाटक स्थित, इसके सूखने के कारण चर्चा में है। अब देखो, आपको सूखने के कारण में साइंटिफिक और एनवायरमेंटल फैक्टर पता होने चाहिए। लक्ष्मण तीर्थ नदी, माउंट रुआंग ज्वालामुखी इंपॉर्टेंट है। इंडोनेशिया के उत्तरी सुलानिसी प्रांत में ये ज्वालामुखी है और इसमें भी उद्गार हुआ है, माउंट रुआंग। तो कौन कौन से जो एक्टिव ज्वालामुखी हैं जो अभी जिन्होंने एमिट किया है कुछ, तो वो आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। ओके, अल मकतूम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दुबई, क्या नाम है इसका? अल मकतूम। ये विश्व का सबसे बड़ा हवाई अड्डा, इसका निर्माण किया जा रहा है। तो विश्व के सबसे बड़े हवाई अड्डे का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? ना चीन ना अमेरिका, दुबई में।
रेक्जानेस प्रायद्वीप आइलैंड ज्वालामुखी विस्फोट के कारण आइलैंड में आपात स्थिति घोषित की गई है। तो आइसलैंड में आपात की स्थिति घोषित करने का क्या कारण है? ज्वालामुखी विस्फोट, ये पता होना चाहिए। या रेक्जानेस प्रायद्वीप ये आइलैंड कहाँ पर है? तो ये आइसलैंड जो देश है उसके दक्षिणी पार्ट में है एंड यहाँ पे ज्वालामुखी विस्फोट हुआ है। पोखरा ये पर्यटन राजधानी घोषित की गई है, कहाँ पर? नेपाल में। रोइंग देश का पहला ऑयल पाम प्रोसेसिंग सेंटर कहाँ पे स्थापित किया गया है? ये इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा। गुजरात विश्वविद्यालय अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने जैन पांडुलिपि विज्ञान केंद्र की स्थापना कहाँ पे की है? गुजरात में। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैन पांडुलिपि के विज्ञान केंद्र की स्थापना गुजरात विश्वविद्यालय में की गई है। वन तारा इंपॉर्टेंट, याद रखना ये नाम। गुजरात के जामनगर में दुनिया के सबसे बड़े पशु पुनर्वास केंद्र का शुभारंभ किया जा रहा है, ठीक है, दुनिया के सबसे बड़े, और ये अपने आप में पर्याप्त है इस क्वेश्चन को एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट बनाने हेतु। ओके, कोचरब आश्रम कहाँ? साबरमती। गुजरई ऊर्जा सौर ऊर्जा स्टेशन कहाँ? कानपुर देहात। बहुत बड़ा नहीं इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट भी नहीं, 50 मेगावाट। अल्जीरिया, विश्व के तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद का उद्घाटन अल्जीरिया में। आंध्र प्रदेश, भारत का सबसे बड़ा हरित हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन, सबसे बड़ा ग्रीन हाइड्रोजन विशाखापत्तनम में स्थापित हुआ, इंपॉर्टेंट, ठीक, सबसे बड़ा ग्रीन हाइड्रोजन, हरित हाइड्रोजन। ओके, कुलशेखरपट्टिनम क्यों न्यूज़ में है? तो इसमें दूसरा रॉकेट लॉन्च पोर्ट थूथुकुडी जिले के तटीय गांव कुलशेखरपत्तनम में खोला गया है। दूसरा, पहला कहाँ ये आपको पहले से पता होना चाहिए, ठीक है, थूथुकुडी जिले में। अगर आपको पता है पहला कहाँ है तो वो आप कमेंट करके मुझे बता दो, है ना। आगालेगा द्वीप, मॉरिशस के आगालेगा द्वीप पर नई हवाई पट्टी और सेंट जेम्स जेटी का उद्घाटन किया गया। पेरू, ये न्यूज़ में क्यों है? बार बार न्यूज़ में है। डेंगू के कारण हेल्थ इमरजेंसी, स्वास्थ्य आपातकाल कहाँ घोषित किया गया? पेरू में। पेरू कहाँ पे है? दक्षिण अमेरिका में। दक्षिण अमेरिका के पूर्वी साइड पेरू है। गोवा पुनर्योजी पर्यटन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य। डिब्रूगढ़ पूर्वोत्तर भारत का पहला 100 बिस्तरों वाला योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा अस्पताल, जो योग व प्राकृतिक चिकित्सा अनुसंधान संस्थान खोला गया है, ठीक है, केंद्रीय स्तर पर। पर्थ ऑस्ट्रेलिया विश्व का सबसे ऊंचा राम मंदिर 721 फीट पर बनाया जाएगा। विश्व का सबसे ऊंचा राम मंदिर कहाँ पर? पर्थ ऑस्ट्रेलिया में। हाँ जी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। मुजफ्फरनगर केंद्र द्वारा विश्व वित्त पोषित पहला गौ अभयारण्य मुजफ्फरनगर में, ठीक है। Cows are in the politics, so they are important. अब देखते हैं जो कुछ व्यक्तियों ने अपनी अंतिम सांसें समाप्त की हैं, मतलब उनका निधन हुआ है, तो उनमें कौन इम्पोर्टेंट हैं, और ध्यान से हम ध्यान देंगे तो हमें पता चलेगा। तो इसमें कौन इम्पोर्टेंट होते हैं? पहले अगर वो विज्ञान के फील्ड से हैं, विज्ञान, राजनीति के फील्ड से हैं, तो राजनीति में तो बहुत सारे लोग हैं, राजनीति के फील्ड से हैं तो तब इम्पोर्टेंट होते हैं अगर उनका कोई कंट्रीब्यूशन विशेष है तो वो इम्पोर्टेंट होते हैं, ऐसे व्यक्ति इम्पोर्टेंट होते हैं। कोई लेखक जिसका कोई लेखन दुनिया में ज़्यादा पॉपुलर है, अवार्ड पा चुका है, या भारत से कोई संबंधित है, ऐसा कोई विषय वस्तु, तो ऐसे लोगों के का निधन इम्पोर्टेंट होता है। कोई बड़े पत्रकार जिनकी अपनी सत्यनिष्ठा के लिए उनको जाना जाता है, तो उनसे संबंधित अगर कोई डेथ हुई है दुनिया में कहीं भी तो इम्पोर्टेंट होते हैं। कोई बड़े राजदूत जिनको शांति वार्ता या किसी अन्य कार्यों के लिए जाना जाता है, अगर उनकी डेथ होती है तो वो भी इम्पोर्टेंट होते हैं। इस तरीके से UPPSC ने अभी तक क्वेश्चन पूछे हैं। अब हम देखते हैं कि कौन कौन ऐसे महत्वपूर्ण लोग हैं। कमला पुजारी, जैविक कृषि के क्षेत्र में इनका योगदान है और इनको इस पद्मश्री मिला है, इसलिए इम्पोर्टेंट हैं। स्मृति विश्वास हिंदी, मराठी और बांग्ला फिल्मों के अभिनेत्री थी, लिटिल बिट है ना। अब ये याद कर लो कि डकवर्थ, फ्रैंक डकवर्थ, इनकी डेथ हुई है, और जो ये डकवर्थ लुइस पद्धति है क्रिकेट में ना, ये इसके जनक हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट। वेद मूर्ति पंडित लक्ष्मीकांत दीक्षित क्यों इंपॉर्टेंट हैं? तो अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह के ये मुख्य आचार्य थे, इसलिए इंपॉर्टेंट है। गोपाल कृष्ण गोस्वामी इस्कॉन इंडिया के चेयरमैन रहे हैं, little bit ISKCON temple वाले इस्कॉन इंडिया थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। रामोजी रामोजी फिल्म सिटी के संस्थापक, रामोजी समूह के अध्यक्ष। नो। पंडित राजकुमार मल्लिक दरभंगा घराने के ध्रुपद गायक थे और ये कला एवं संस्कृति के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हैं। पंडित राजकुमार मल्लिक। सोलोसो चिलिम मलावी के उपराष्ट्रपति थे, जिनके हाल में विमान हादसे पर डेथ हुई। तो ये याद रखना, सोलोसी चिलिम की विमान हादसे पे डेथ हुई। ये कहाँ के उपराष्ट्रपति थे? तो मलावी के। और क्या थे? तो उपराष्ट्रपति थे। महेश्वर तिवारी साहित्य की प्रयोगशाला में वैज्ञानिक की तरह गीत गढ़ने वाले, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, वैज्ञानिक की तरह गीत गढ़ने वाले हेतु जाने, और यश भारती पुरस्कार इन्हें मिल चुका है। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान से साहित्य भूषण तथा नवगीत संग्रह हर सिंगार कोई तो हो, इन मुद्दों से संबंधित महेश्वर तिवारी इंपॉर्टेंट हैं। Peter Weir Higgs, Higgs boson नामक गॉड पार्टिकल की खोज की थी, very important Peter Weir Higgs. TN Subrahmanyam, इन्होंने जनरल मोटर्स कारों के लिए गणितीय मॉडल बनाया था। मैंने आपसे बोला कि साइंस के फील्ड वाले लोग इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक। इस सर्वर के प्रमुख शिल्पकार थे TN Subrahmanyam. Swami Smaranananda Ramakrishna Math एवं मिशन के वरिष्ठ भिक्षु थे और ये 16वें अध्यक्ष थे, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। शफीकुर रहमान सबसे बुजुर्ग लोकसभा सदस्य थे, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक। अगर ये पूछ लिया जाए कि आज तक सबसे बुजुर्ग लोकसभा के सदस्य कौन रहे हैं, तो डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क। पंकज उदास आप जानते हैं, गज़ल गायक हैं। कुमार साहनी फिल्म निर्देशक, शिक्षाविद व लेखक थे। मनोहर जोशी पहले पूर्ण लोकसभा अध्यक्ष रह चुके हैं, 95 से 99 तक महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रह चुके हैं मनोहर जोशी, बहुत ज़्यादा नहीं। अमीन सयानी लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक। ये आकाशवाणी, इनकी आवाज़ हम सभी पहचानते हैं, आप भी पहचानते हैं, कभी न कभी ज़रूर सुना होगा। लोकप्रिय रेडियो संचालक रहे। इनका मशहूर कार्यक्रम बिनाका गीतमाला रेडियो सिलोन से प्रसारित होता था। फली एस नरीमन इंपॉर्टेंट हैं, जुडिशियल फील्ड में इनका कंट्रीब्यूशन काफ़ी रहा है। ये वरिष्ठ अधिवक्ता थे फली एस नरीमन, इनका नाम अखबार में बहुत बार आया, बहुत बार। राज बिसारिया वरिष्ठ रंगकर्मी, भारतेंदु नाट्य अकादमी के संस्थापक निदेशक थे, लिटिल इंपॉर्टेंट है। इम्तियाज कुरैशी प्रसिद्ध शेफ थे, लिटिल वेरी लिटिल, ना के बराबर। दत्ता राव जी गायकवाड़ क्रिकेटर थे।
Little bit not so much. Achuthan Ramachandran Nair Padma Bhushan से सम्मानित प्रख्यात कलाकार एवं चित्रकार थे, little bit no. Usha Kiran Khan Hindi Maithili साहित्य की सेतुबंध रही हैं, इंपॉर्टेंट। पद्मा इनको अवार्ड मिला है, पद्मश्री। हेज जी गिगोब नामीबिया के राष्ट्रपति, नो। राणा तलवार, देखो नामीबिया का राष्ट्रपति होना डेथ के लिए पर्याप्त कारण नहीं है। कोई वैसा एक्सीडेंट हो, कोई वैसा पर्पज़ हो जिसकी वजह से आपको जाना जाता हो, तो फिर आप इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक। राणा तलवार किसी स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के प्रमुख बनने वाले पहले भारतीय, राणा तलवार, इसलिए इंपॉर्टेंट है। गोगी सुरोजपाल चित्रकार, नो। डॉक्टर नित्यानंद गर्भ निरोधक गोली सहेली बनाने वाले केंद्रीय अनुसंधान संस्थान के पूर्व निर्देशक थे, तो सहेली से जुड़ा हुआ नाम है, इसलिए ये डॉक्टर नित्यानंद इंपॉर्टेंट हैं। Jagdish Gandhi city Montessori school के संस्थापक थे, लिटिल बिट इंपॉर्टेंट हम इनको कह सकते हैं क्योंकि इन्हें वर्ष 2000 में यूनेस्को से शांति शिक्षा पुरस्कार मिल चुका है, जगदीश गांधी। मुनव्वर राना ये शायर थे, इनकी जो कविता है शाहदाबा, ये साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त कर चुके हैं। प्रभा आत्रे लखनऊ में रहते थे, इसलिए और ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। <clears throat> Prabha Atre हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के किराना घराने से संबंधित थी, ये इम्पोर्टेंट है। राशिद खान ये विलंबित ख्याल गायकी के लिए महारत प्राप्त थे, ये भी इम्पोर्टेंट है। अब और कुछ आयोग और समितियां जो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, यहाँ से भी एक क्वेश्चन आता ही आता है, वन क्वेश्चन श्योर, एक प्रश्न आता ही आता है, ठीक। तो इसको तैयार कर लेंगे। अगर 5 से 10 मिनट में आपका एक क्वेश्चन बढ़ रहा है तो उसे निश्चित तौर पर बढ़ाएंगे, अन्यथा ये चीज़ें याद करनी कठिन होते हैं। कठिनाई का कारण ये है कि ऐसे फैक्ट बहुत ज़्यादा होते हैं। राजीव गौबा, ठीक, समलैंगिक मामलों के मामले में बनी 6 सदस्यीय समिति के अध्यक्ष हैं राजीव गौबा। ये पहले क्या CAG थे क्या, जरा कमेंट करके मेरे को बताओ। भूपेंद्र सिंह बाजवा, भारतीय ओलंपिक महासंघ ने भूपेंद्र सिंह बाजवा की अध्यक्षता में कुश्ती महासंघ में के कामकाज के लिए 3 सदस्यीय तदर्थ समिति का गठन किया। कुश्ती में देख रहे हो कितना करप्शन हो रहा है, गड़बड़ी हो रही है, जेंडर वायलेंस हो रहे हैं, इसलिए भूपेंद्र सिंह बाजवा का नाम याद रखेंगे।
ओके, संसद में कोई घुस आया था, याद है? तो अनीस दयाल की अध्यक्षता में संसद में सुरक्षा उल्लंघन की घटना की जांच समिति हुई है। ठीक, ये न्यूज़ में था इसलिए इंपॉर्टेंट है। महेश चंद्र पंत का नाम जरूर याद रखेंगे। इन्हें NCERT द्वारा पाठ्यक्रम संशोधन हेतु 19 सदस्यीय समिति का अध्यक्ष चुना गया है। या ये कहने वेरी इंपॉर्टेंट है, NCERT का नाम आ चुका है। उच्चतम न्यायालय की अध्यक्षता में वन एवं पर्यावरण संबंधी मामलों के सहयोग देने के लिए नई केंद्रीय अधिकार प्राप्त समिति का गठन उच्चतम न्यायालय के अंडर गाइडेंस में किया गया है। ये आने वाला क्वेश्चन है। ठीक, वन नेशन वन इलेक्शन, एक राष्ट्र एक चुनाव, इस समिति की संभावना, ये समिति गठित की गई है जो कि संभावना तलाश करेगी कि अगर वन नेशन वन इलेक्शन किया जाए तो क्या क्या दिक्कतें हैं, क्या क्या सुविधाएं हैं, कराना भी चाहिए कि नहीं कराना चाहिए। तो पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, जिनको कंगना दीदी ने रामनाथ कोविंद कहा था, उनकी अध्यक्षता में समिति का गठन हुआ है। चलिए, लैंगिक समानता सुनिश्चित करने के लिए और वैसे तरीके सुझाने हेतु सुरविता सक्सेना की अध्यक्षता में 4 सदस्यीय पैनल का गठन किया गया है। किसके द्वारा? DGCA के द्वारा। तो सुरविता सक्सेना का नाम याद रखना। न्यायमूर्ति गीता मित्तल का नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि मणिपुर में राहत एवं पुनर्वास कार्यों की निगरानी के लिए न्यायमूर्ति गीता मित्तल की अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया है। मणिपुर की हालत आपसे छिपी नहीं है। अच्छा, जम्मू एंड कश्मीर में रह रहे अवैध विदेशी लोगों की जानकारी इकट्ठा करने के लिए RK Goyal की समिति है। अजय लांबा मणिपुर हिंसा में, अब चूंकि इस तरह के नाम कंफ्यूज करते हैं, मणिपुर में दो चीज़ें हैं, पुनर्वास के लिए गीता मित्तल हैं और जो मणिपुर हिंसा में जांच के लिए अध्यक्षता में, जिनकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया है वो है अजय लांबा। ठीक है, अजय लांबा, मणिपुर हिंसा। TV Somanathan, वित्त सचिव TV Somanathan की अध्यक्षता में पेंशन और NPS में सुधार हेतु नेशनल पेमेंट, अब आपको पता है कि यूनाइटेड पेंशन सिस्टम क्या आया है, आपको पता ही होगा, तो इसलिए TV Somanathan important हैं। अमित शाह आपदा प्रबंधन से संबंधित, ठीक है, अमित शाह गृह मंत्री हैं। जस्टिस विश्वनाथ रथ जगन्नाथ मंदिर में रत्न भंडार जांच समिति, ये सब ध्यान रखना, ये सब आने वाले क्वेश्चन हैं। मनीष शंकर शर्मा आदर्श सुरक्षा व्यवस्था के लिए मानक स्टैंडर्ड तैयार करने के लिए, ये नाम बार बार आएगा, याद रखना।
ब्रजेश कुमार श्रीवास्तव, हाथरस में जो भगदड़ हुई थी ना, अब ये यूपी से जुड़ा हुआ मामला है, इसमें बहुत सारे लोगों की जान गई है। तो 3 सदस्यीय टीम है जिसकी ब्रजेश कुमार श्रीवास्तव अध्यक्ष हैं। ठीक है, ये भी एक अपने आप में न्यायिक आयोग है। डॉक्टर के राधाकृष्णन, शिक्षा मंत्रालय द्वारा इसरो के पूर्व प्रमुख के राधाकृष्णन की अध्यक्षता में परीक्षा प्रक्रिया में सुधार हेतु 7 सदस्यीय समिति का गठन किया गया है। परीक्षा प्रक्रिया में सुधार हेतु इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप लोग परीक्षा से जुड़े हुए हैं। चलो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के लिए आपको कुछ सेकंड्स का टाइम दिया जाएगा, आप लोग इसे पॉज करो और अटेम्प्ट करो और कमेंट में बताओ कि तुम्हारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। भारत के रामसर स्थल कवर हो चुके हैं किसमें? पार्ट 1 में। जो पहला इसमें आपको लेक्चर मिला है उसमें रामसर स्थल कवर हो चुका है, ये सब कवर हो चुके हैं। हाँ, योजना परियोजना भी पार्ट 1 में कवर हो चुका है, इसलिए पार्ट 1 में जाइए और इसे देखिए। पार्ट 1 में ये संघ एवं संगठन कवर हो चुका है। ठीक, ये क्वेश्चन वगैरह आप आराम से कर सकते हैं। ऐप एंड पोर्टल, यहाँ से अब हम आगे बढ़ेंगे और इम्पोर्टेंट, ऑफ कोर्स इम्पोर्टेंट है, एंड ऐप एंड पोर्टल से एक क्वेश्चन तो आप मान के चलो आएगा। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले है सारथी पोर्टल। ठीक, तो ये किस लिए है, किसके द्वारा है? सेबी के द्वारा, Securities and Exchange Board of India, SEBI. यह ऐप पर्सनल फाइनेंसिंग पर आधारित है, जिसकी सहायता से यूजर वित्तीय जटिलताओं को आसानी से समझ सकते हैं। भविष्य पोर्टल, पेंशन भोगी कल्याण विभाग की ओर से, केंद्र सरकार की ओर से ये सेवानिवृत्त निवृत्त होने वाले सरकारी कर्मचारियों की पेंशन में सुविधा हेतु लॉन्च किया गया है। नाम से पता चल जाता है, और ये भर याद रखना। सीडीपी सुरक्षा, तो राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड, ठीक है, नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड ने क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत ये ऐप डेवलप किया है। ठीक है, किसानों को सब्सिडी वितरित करने के लिए उपयोग किया जाएगा और यह पोर्टल किसानों को ई-रूपी वाउचर के माध्यम से तुरंत सब्सिडी वितरित करेगा। ये बात इसकी इंपॉर्टेंट है।
सी विजिल ऐप चुनाव आयोग का है, जिसमें कि निष्पक्ष व प्रलोभन मुक्त चुनाव कराने के लिए सी विजिल ऐप लॉन्च किया गया है। किसका है ये याद रखना, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, सर्टेनली इंपॉर्टेंट है। बीमा सुगम पोर्टल इरडा का है, insurance regulatory and development authority, no. Sakhi app MSME का है, महिलाओं को सशक्त व आत्मनिर्भर बनाएगा। पीएम सूरज सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस, अनुसूचित जाति, पिछड़े वर्ग और स्वच्छता श्रमिकों सहित देश भर में पात्र व्यक्तियों को ऋण सहायता, लोन में मदद करेगी, मोटी बात इतनी है। इंडस पेवेयर इंडसइंड बैंक का है और ये भारत का पहला कॉन्टैक्टलेस पेमेंट वियरेबल ऐप है, इंपॉर्टेंट। ई किसान उपज निधि डिजिटल गेटवे खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग वर्डा WDRA वड्रा, वित्तीय सेवाएं विभाग और नाबार्ड का संयुक्त उपक्रम है यह। ठीक, देखो गोदामों में लॉजिस्टिक व्यवस्था को सही करने के लिए, सुदृढ़ करने के लिए, किसानों को उनके उत्पाद का उचित मूल्य प्रदान करने के लिए यह ऐप बनाया गया है। संचार साथी पोर्टल ये दूर संचार विभाग का है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। हज सुविधा अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय। स्वयं प्लस प्लेटफॉर्म केंद्रीय शिक्षा कौशल एवं उद्यमिता विभाग, ministry of skill development and entrepreneurship. इस प्लेटफॉर्म पर छात्रों को सीखने वाले बहुभाषी पाठ्य सामग्री और AI inbuilt chatbot मिलेगा। Investor information and logistic platform IIT Madras द्वारा विकसित किया गया है। इन्वेस्टर इंफॉर्मेशन लॉजिस्टिक प्लेटफॉर्म नाम से ही पता चल जाता है, तो बस आपको ये याद रखना है। ठीक, प्रेस सेवा portal registrar general of India द्वारा शुरू किया गया है, press registrar. Hanuman AI app IIT Bombay द्वारा विकसित किया गया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और भारत GPT group द्वारा लॉन्च किया गया है। ठीक, हिंदी, तमिल, मराठी जैसे स्थानीय भाषाओं में कार्य करेगा ये और वित्तीय सेवा, स्वास्थ्य गवर्नेंस, शिक्षा क्षेत्र में उपयोगी होगा। याद रखना थोड़ा ये नया है और इम्पोर्टेंट है।
Hanuman AI, Vedant metal app नहीं। स्वाति पोर्टल भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी द्वारा लॉन्च किया गया है और यह National Institute of Plant Genome Research द्वारा विकसित किया गया है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Pi platform, Paytm not so important. Sarathi portal कृषि एवं किसान कल्याण, और ये बीमा उत्पादों की व्यापक जानकारी के लिए है सारथी पोर्टल, और इसमें एक हेल्पलाइन नंबर है 14447, ठीक है। घर पोर्टल, घर गो होम एंड रीयूनाइट, इसकी शुरुआत राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने की है और यह उन बच्चों की डिजिटल ट्रैकिंग और निगरानी करेगा जो किशोर न्याय प्रणाली में हैं तथा जिन्हें दूसरे राज्य, देश, जिले में वापस भेजा जाना है। Important. Okay, oncology AI platform, I oncology AI platform, AIIMS, CDAC Pune, electronics एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के सहयोग से शुरू किया गया है। ऑन्कोलॉजी कैंसर को ही, कैंसर के डिपार्टमेंट से जुड़ा हुआ मामला है, तो बीमारी का पता लगाने, बीमारी का स्तर, इन सभी चीज़ों के लिए आई ऑन्कोलॉजी एआई प्लेटफॉर्म है। किसके द्वारा डेवलप किया गया, सिर्फ ये इंपॉर्टेंट है। एम्स, सीडेक और मेटी। अटेम्प्ट कर लो, इसे रोको और अटेम्प्ट करो, आंसर दिया है, मिला लो। युद्ध अभ्यास, यहाँ से भी एक क्वेश्चन तो आता ही आता है, इसलिए ये बराबर इंपॉर्टेंट है। तो कौन कौन से युद्ध अभ्यास हुए हैं, किन के किन के बीच में हुए हैं और कहाँ हुआ है, ये तीन चार इन्फॉर्मेशन होते हैं, हमको उनको याद रखना पड़ेगा। जो इंपॉर्टेंट उनको हम मार्क करेंगे। इंटरेक्शन जिंगजियांग प्रांत में एससीओ के सदस्यों के बीच में हुआ है, इंपॉर्टेंट है। इंडिया चाइना एक साथ कहीं पे आए तो इम्पोर्टेंट होगा ही, ये पहला भी इसलिए भी इम्पोर्टेंट है। Interaction 2024 Xinjiang province China SCO के मेंबर्स के बीच में, और ये किस लिए है? आतंकवाद रोधी अभ्यास। क्या मजाक की बात है, चाइना पाकिस्तान इंडिया आतंकवाद रोकने के लिए अभ्यास कर रहे हैं, ठीक है। मैत्री इंपॉर्टेंट है, थाईलैंड सैन्य अभ्यास है, भारत और थाईलैंड के बीच में 13वां संस्करण हुआ है, यहाँ पे ये ध्यान देना जरूरी है। कहाँ हुआ तो थाईलैंड में। पिच ब्लैक 2024 डार्विन ऑस्ट्रेलिया में हुआ है और 20 देशों के बीच में वायु अभ्यास है, वायुसेना का अभ्यास है, ठीक है। बहुपक्षीय हो गए तो बहुत सारे देश हो गए, नाम याद रखना भी जरूरी नहीं है। नोमैडिक एलिफेंट उमरोई मेघालय में हुआ और मंगोलिया के बीच में हुआ, इसका 16वां संस्करण था। रिमपैक ये एयर के फील्ड में है और बहुराष्ट्रीय समुद्री युद्धाभ्यास है। रिम्पैक का ये 29वां संस्करण था। इसमें भारत की ओर से किसने पार्टिसिपेट किया? तो INS Shivalik ने। जिमेक्स, तो जिमेक्स देखो कैसे लिखोगे आप, JIMEX, J से जापान, आई से इंडिया, एम से मारीटाइम, EX से एक्सरसाइज, तो जापान हो गया, अपने आप याद रखने की जरूरत नहीं। 8वां संस्करण है, ठीक है। चलो, सागर कवच तटीय कवच याद रखना, कई बार कवच भी केवल दिया जा सकता है, तो लक्षद्वीप में हुआ है। एंड ये तटीय सुरक्षा के तंत्र के लिए है नौसेना द्वारा। टाइगर ट्रायम्फ, तो ये मानवीय सहायता और आपदा राहत के लिए है, ठीक है। और द्विपक्षीय त्रिसेवा है। द्विपक्षीय का मतलब दो देशों के बीच में, तो कौन से दो देश हैं? भारत अमेरिका। त्रिसेवा का मतलब कि इसमें पहले पहले ये देख लो, इस अभ्यास के दौरान काकीनाडा और विशाखापत्तनम के बीच में भारतीय नौसेना और अमेरिकी नौसेना के जहाज़ों के बीच ये अभियान चलाया गया था। मतलब कि पहली बात ये समझो, त्रिसेवा का मतलब इसमें नौसेना, एयरफोर्स और आर्मी अलग अलग टाइम में अपनी एक्सरसाइज करती हैं, ठीक। अभी नौसेना का जिक्र आया है तो नौसेना का याद रखना, काकीनाडा और विशाखापत्तनम पोर्ट के बीच में। अमेरिका का नाम याद रखना, टाइगर ट्रायम्फ नाम याद रखना, ठीक। टाइगर TRIUMPH, कई बार ये नाम केवल इंग्लिश में आता है तो टाइगर ट्रायम्फ ऐसे लिख के आएगा। ओके, IMT ट्राइलन भारत मोजाम्बिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस देश का नाम याद रख लो। प्रथम चरण इसलिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्या नाम है? IMT ट्राइलन। ओके, लेमिते इंपॉर्टेंट है, सेशल्स के बीच में है, भारत और सेशल्स के बीच में ये 10वां संस्करण है। कहाँ हुआ है? सेशल्स में हुआ है और इसमें भारतीय सेना की गोरखा राइफल्स और सेशल्स रक्षा बलों के बीच में ये एक्सरसाइज किया गया है। लेमित्ते का अर्थ होता है मित्रता। भारत शक्ति जैसलमेर पोखरण फील्ड में फायरिंग रेंज में किया गया था, तो भारत की तीनों सेनाओं ने भागीदारी इसमें दिखाई थी। तो अब जैसे इसमें किन किन ने पार्टिसिपेट किया था, तो T-90 tank, Dhanush, Sarangan system, Akash हथियार, logistic drone, robotic mules, LH and विभिन्न मानव रहित यानी कि अनमैन्ड एरियल व्हीकल का यहाँ पे उपयोग हुआ है। भारत शक्ति का लेटेस्ट संस्करण कहाँ पे हुआ है? जैसलमेर में, पोखरण फील्ड के आसपास, और इसमें तीनों सेनाओं ने भाग लिया है। तीनों मतलब army, air force and navy. Okay, Cutlass Seychelles में, भारत और सेशल्स के बीच में, और इसमें 16 मित्र देशों के बीच में नौसेना अभ्यास है, 14वां संस्करण था, not so important. हाँ, INS तीर का नाम याद रख सकते हैं बस। सी डिफेंस Sea defenders Port Blair, और किसके द्वारा? भारत तटरक्षक के द्वारा। साथ में यूनाइटेड स्टेट्स कोस्ट गार्ड भी इसमें पार्टिसिपेंट होते हैं। समुद्री लक्ष्मण विशाखापत्तनम में, मलेशिया, और भारत की नौसेना का तीसरा संस्करण था ये। धर्मा गार्जियन इंपॉर्टेंट है, राजस्थान के महाजन फील्ड में ये हुआ और भारत और जापान का है। देखो धर्म के मामले में भारत और जापान कोऑपरेटिव हैं, इसलिए दोनों तरफ से 40-40 जवानों ने पार्टिसिपेट किया था। 34वीं इन्फेंट्री रेजिमेंट व भारत की राजपुताना राइफल का नाम यहाँ पे ध्यान देना है, जिसने पार्टिसिपेट किया था। मिलन विशाखापट्टनम में, बहुत सारे देश इसमें आते हैं, 50 से अधिक देश, ठीक है। I think ये वन ऑफ the biggest, अगर कोई यूएन इससे बड़ा कराता हो तो कराता हो, अन्यथा this is one of the biggest exercise. और इसका 12वां संस्करण है, विशाखापट्टनम में हुआ, इंडिया में हुआ, इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लो और क्रॉस चेक कर लो जो आपने तैयार किया वो तैयार हो रहा है कि नहीं हो रहा। हाँ, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी और उससे संबंधित जितने फैक्ट हैं they are important and they are very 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 important. लेकिन एक बात मैं साथ में और आपको बता दूं कि अगर आप UPSC, UPPSC या BPSC prelims में संघर्ष कर रहे हैं तो एक सुझाव मेरा मान लीजिए, एक बार टॉपिक वाइज MCQs यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, बहुविकल्पीय प्रश्नों को लगाइए। जैसे UPSC के लिए अपने पास है नज 100, इसमें टॉपिक वाइज 100 पेपर्स हैं, ठीक है, और हर पेपर में 50 क्वेश्चन है, 1 घंटे का टाइम मिलता है और इसका जो स्टैंडर्ड है वो प्रो UPSC लेवल है। कितना अच्छा, जो प्रो लेवल है तो इसमें फ़ायदा क्या होता है, 2022 में इस टेस्ट सीरीज़ से 62 क्वेश्चन फंसे, 2023 में इस टेस्ट सीरीज़ से 5, 6, 56 क्वेश्चन फंसे, 2024 में इसी नज टेस्ट सीरीज़ से जो कि टॉपिक वाइज है 67 क्वेश्चन फंसे। यूपी के लिए और BPSC के लिए हम लोग टॉपिक वाइज MCQs लेके आ रहे हैं, ठीक है। छोटा संस्करण होगा, 50-50 पेपर का हम इसमें लाएंगे। UPSC का 100 पेपर्स में, चूँकि उसके डेप्थ एंड लेंथ बहुत ज़्यादा होती है इसलिए, ठीक। तो साल भर इस तरह टॉपिक वाइज क्वेश्चन लगाते रहिए तो कम से कम प्रीलिम्स में संघर्ष नहीं करेंगे। हमारे बच्चों के नंबर कट ऑफ से 2 नंबर 4 नंबर ज़्यादा नहीं आते हैं, हमारे बच्चों के नंबर कट ऑफ से 10 नंबर 20 नंबर 25 नंबर ज़्यादा आते हैं। नॉर्मली 150 प्लस, 140 प्लस तो स्टैंडर्ड है, मतलब इससे कम तो ज़्यादातर किसी बच्चे के शायद आए ही ना होंगे, ठीक है। जो सिंसियर बच्चे हैं उन सभी में हम अपने बच्चों की बात करें 150 प्लस टारगेट करते हैं और कई बच्चे हमारे 150 प्लस लाते हुए हैं, ठीक। नज 100 topic wise test series UPSC के लिए, UPPSC एंड BPSC के लिए भी topic wise test series available होगा, तो आप लोग इसको ज्वाइन करोगे। और एक बात, एक बात और, इसके लिए क्या करना है, गूगल प्ले स्टोर में जाना है, the conceptual classes नाम का एप्लीकेशन डाउनलोड करो, अपने मोबाइल नंबर और ईमेल के माध्यम से रजिस्टर करो। सीसैट के टेस्ट सीरीज तो सभी के लिए फ्री रहती है, हमेशा फ्री रहती है, ठीक। बाकी प्री मेंस कोई भी कोर्सेज वगैरह सब्सक्राइब करना हो तो आप आराम से कांटेक्ट कर सकते हो या सीधे आप इस ऐप में जाके परचेज कर सकते हो। चलो अब ज़रा कुछ काम की बातें कर लेते हैं। और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, जिसमें कि कुछ खोज और तकनीकी की बात करेंगे और उससे संबंधित क्षेत्र, महत्वपूर्ण फैक्ट सब। तो विद्युत रक्षक ये क्या है? ये इंटरनेट ऑफ थिंग्स सक्षम एकीकृत जनरेटर मॉनिटरिंग कंट्रोल सिस्टम है और ये इम्पोर्टेंट है। अब इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्या होता है साथ में ये भी पता होना चाहिए। आजकल एग्जाम कॉन्सेप्चुअल होता जा रहा है जिसमें दो दो तीन तीन स्टेटमेंट आते हैं। तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स का मतलब ये है कि आपके जो वास्तविक दुनिया में चीज़ें हैं, जैसे आपका फ्रिज, आपका कंप्यूटर, आपका एसी, आपके kitchen equipment, washing machine, oven, इस तरह के जितने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं, इन सभी को अगर इंटरनेट के एक जाल में बुन दिया जाए, जैसे माला में मोती होते हैं उसी तरह से, और ये सभी ऑटोमेटेड तरीके से काम करें। फॉर एग्जांपल, जैसे आपके फ्रिज में दूध ख़त्म होने से पहले उसमें दूसरा दूध आ जाए, इसका मतलब ये कि आपका रेफ्रिजरेटर इंटरनेट से जुड़ा हुआ है, वर्ल्ड वाइड वेब से जुड़ा हुआ है, और जहाँ से आपकी मिल्क की सप्लाई होती है उसे डायरेक्ट पेमेंट होता है और वो सीधे आपके रेफ्रिजरेटर में मिल्क की सप्लाई करता है। तो ये तो मैंने एक ऐसा एग्जाम्पल बता दिया जो सरल है, आप समझ सकते हैं। अगर ये सोचो कि आपकी घर की ज़्यादातर चीज़ें इंटरनेट ऑफ थिंग्स के दायरे में आ जाएं तो ज़्यादातर चीज़ें ऑटोमेटेड हो जाएंगी। आपको कब टीवी चलाना है, कब क्या करना है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं। कब एसी चलाना है, कब नहीं चलाना है, एवरीथिंग is behaviourally learned. और ये मशीन लर्निंग, डीप लर्निंग की टेक्निक्स का इस्तेमाल करता है, इसलिए बहुत ही प्रिसाइज है। ठीक है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा किसके द्वारा विद्युत रक्षक लाया गया है, तो भारतीय सेना के द्वारा लाया गया है। नागास्त्र क्या है? सोलर इंडस्ट्रीज़ के इकोनॉमिक्स एक्सप्लोसिव लिमिटेड नागपुर द्वारा बेंगलोर जेट मोशन सहयोग से यह भारत का पहला स्वदेशी आत्मघाती ड्रोन है। ये आएगा, मैं इतना क्यों बता रहा हूँ, because Azerbaijan ने जब अर्मेनिया पे जीत हासिल की थी तब भारत से प्रश्न पूछा गया था कि आपके पास कितने ड्रोन हैं। पता चलता है कि टर्की दुनिया के 5 बड़े उन देशों में है जिसके पास ड्रोन संख्या में ज़्यादा है और बहुत ही एफिशिएंट हैं, सस्ते हैं, जिनको पटाखे की तरह फोड़ा जा सकता है युद्ध के दौरान। तो क्वेश्चन आया था भारत के पास कितने हैं, पता लगा भारत अमेरिका से खरीद रहा है, ये खरीद रहा है, तो बन गया ना पहला स्वदेशी आत्मघाती ड्रोन। क्या नाम है? नागास्त्र। इसलिए एग्जाम में ये आएगा, मैं आपको इंश्योर कर देता हूँ। ठीक है, अगर एक फैक्ट आपको इस पूरी लेक्चर में याद रखना है तो नागास्त्र 1 याद रखना।
किसने बनाया है वो सब भी याद रखना, ठीक है ना। सोलर इंडस्ट्रीज की इकोनॉमिक्स एक्सप्लोसिव लिमिटेड नागपुर द्वारा, किसके सहयोग से? तो बैंकटोल के जेट मोशन के सहयोग से। ओके, रुद्रम 2 मिसाइल क्या है? ये DRDO द्वारा डेवलप किया गया है। ओडिशा के तट पर सफल परीक्षण करने वाला हवा से सतह में मार कर सकने वाली ठोस स्वदेशी रूप से विकसित ठोस ईंधन। ईंधन तीन प्रकार के होते हैं, ठोस, लिक्विड एंड गैस। तो ये ठोस ईंधन जो कि सबसे कन्वीनियंट होता है और वायु प्रक्षेपित मिसाइल है। आपातकालीन चिकित्सा प्रणाली EMRS, वायुसेना नहीं, इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ो। ओके, क्यूडेंगा ये क्या है? ये सनोफी पास्चर द्वारा विकसित एक डेंगवैक्सिया वैक्सीन है जो WHO से प्री क्वालिफिकेशन प्राप्त करने के लिए दूसरी डेंगू वैक्सीन है। डेंगू वैक्सीन इंपॉर्टेंट है। क्या नाम है? टैग 003 क्यू डेंगा। किसको द्वारा विकसित है? तो सनोफी पास्चर। सनोफी एक बहुत बड़ी कंपनी है, तो उसकी ब्रांच है पास्चर, तो सनोफी पास्चर का नाम याद रखना। इसे टकोडा द्वारा विकसित किया गया है। वेस्ट नाइल फीवर, केरला के मलप्पुरम में कोझिकोड और त्रिशूर जिले में इसका अलर्ट। कहाँ पे? केरल में, याद रखना, मलप्पुरम और कोझिकोड, वेस्ट नाइल फीवर। अब इसमें ये याद रखना है कि फ्लो वायरस वंश का ये सदस्य है। ये वायरस पहली बार पहचाना गया था युगांडा में, वेस्ट नाइल जिले के से इसकी पहचान की गई थी, वेस्ट नाइल युगांडा, ये भी याद रखना, इंपॉर्टेंट है, ऐसी चीज़ें बार बार आती हैं। ओके, मानव रहित अनमैन्ड एरियल व्हीकल, मानव रहित हवाई वाहन, सैन्य ग्रेड बम बरसक विमान जो बम की बरसात कर देता है, ठीक, मानव रहित है, मरवर भी जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। क्या नाम है उसका? FWD 200B। ये भारतीय रक्षा और एरोस्पेस डिफेंस, वेस्ट डिफेंस और एरोस्पेस टेक्नोलॉजी बेंगलुरु द्वारा विकसित किया गया है। देखो वो ऊपर वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, क्या है नाम याद है कि भूल गया? मुझे भी भूल गया, नागास्त्र 1, ठीक है। चैंग ई इंपॉर्टेंट है, क्यों? चूँकि साउथ पोल पर जाने वाला ये पहला, कहाँ पे? एटकेट बेसिन, नाम याद रखना, चैंग ई। इसमें 4 घटक हैं, एविएटर, लैंडर, एक्सेंडर और री एंट्री मॉड्यूल, मतलब ये वापस भी आएगा। तो साउथ पोल पे मून के जाने वाला ये पहला पहला कोई मिशन है। हैनान के वेंचाक में इसका प्रक्षेपण किया गया था, चाइना के चैंग ई 6। और supersonic missile assisted release of torpedo smart, ये रक्षा अनुसंधान DRDO द्वारा डेवलप किया गया है और हल्के वजन वाले टर्पीडो हैं। टर्पीडो क्या होता है ज़रा कमेंट करके बताओ अगर आपको पता है तो। हाँ, इसमें उन्नत किस्म के 2 चरणीय ठोस प्रणोदन प्रणाली, मतलब फ्यूल है ना, 2 चरण में। चलो, टर्पीडो पानी में होते हैं, पानी के अंदर अंदर चलते हैं। मलबा मुक्त अंतरिक्ष मिशन, स्पेस डेब्रीज अगर आप जानते हैं तो इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ ने 42वीं अंतर एजेंसी अंतरिक्ष मलबा समन्वय समिति की अध्यक्षता में वार्षिक बैठक की और इसका उद्देश्य यह है कि मलबा मुक्त अंतरिक्ष मिशन प्राप्त करना। जापान इस फील्ड में सबसे पहले कार्य करने वाला देश है, याद रखना, ठीक है। एथिलीन ऑक्साइड क्यों न्यूज़ में है? एथिलीन ऑक्साइड मानव निर्मित रसायन है, मानव निर्मित ये पता होना चाहिए। इसका प्रयोग एथिलीन ग्लाइकॉल बनाने में होता है। इस रसायन से लगातार संपर्क में रहने में आंख, त्वचा, नाक, गला और फेफड़ों में जलन हो सकती है। हांगकांग और सिंगापुर ने एथिलीन ऑक्साइड के कारण भारतीय मसाला ब्रांड MDH जो और एवरेस्ट के 4 मसाला उत्पादों पर प्रतिबंध लगा दिया है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये न्यूज जो यहाँ पर है। हांगकांग और सिंगापुर, MDH company और एवरेस्ट कंपनी के मसाला और एथिलीन ऑक्साइड के कारण, ठीक है। अब आप मेरे को बताओ कि नेचुरल राइपनर कौन है? नेचुरल राइपनर, अब आप राइपनर का मतलब फलों को पकाने वाला है, ठीक है, कमेंट करके बताएंगे आप। हल्के कार्बन नोजल का विकास इसरो द्वारा किया गया, रॉकेट इंजन में प्रयोग किया जाएगा। Igla S air defence system रूस द्वारा विकसित किया गया, कम दूरी वायु रक्षा प्रणाली, नहीं इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन 5CV Nigeria के विरुद्ध नया 5-in-1 vaccine बनाने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। सॉरी, नाइजीरिया मेनिनजाइटिस के विरुद्ध, नाइजीरिया कोई बीमारी थोड़ी ना है, मेनिनजाइटिस के विरुद्ध काम करेगा ये वैक्सीन और नाइजीरिया पहला देश है, ये याद रखना, इतना काफ़ी है। DRDO ने MPATGM का सफल परीक्षण किया गया। ये है क्या? Man portable launcher target exhibition है, not so much. Nano sensor ये ज़रूर इंपॉर्टेंट है, IIT Jodhpur में विकसित किया गया। तुम्हें ये भी पता चल गया कि जोधपुर में IIT है, ठीक। अभी क्या करेगा? शरीर की विभिन्न कोशिकाओं को नियंत्रित करके प्रोटीन के एक समूह साइटोकाइंस का शीघ्र ही पता लगाएगा, ठीक है। नैनो सेंसर थोड़ा ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस तरह की चीज़ें भी अब होने लगी हैं, ये बहुत अपने आप में सरप्राइजिंग नहीं है। पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है आपको वो पता होना चाहिए। यहाँ पे piezo electric bone conduction hearing implant क्या है, तो पुणे की कमांड हॉस्पिटल सफल piezo electric bone conduction hearing का ट्रांसप्लांट करने वाला देश का पहला अस्पताल बन चुका है। कहाँ पर? पुणे का। कौन सा कमांड हॉस्पिटल, इतना याद रखना। पीजो इलेक्ट्रिक BCI प्रणाली प्रवाह का तो हानि, मिश्रित श्रवण, एक तरफा बहरेपन, पीड़ित श्रवण बाधित रोगियों के लिए ये प्रत्यारोपण का उपकरण है, प्रत्यारोपण योग्य उपकरण है।
टाटा 1A ये क्या कर रहा है? यह भारत का पहला निजी पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है, बस इतना याद रखना। Tata advance system T limited TASL ने इसे लॉन्च किया है। क्या है? TSAT-1A निजी क्षेत्र का पहला है, ठीक है। अर्थ ऑब्जर्वेटरी है और भारत का निजी क्षेत्र का पहला, अमेरिका में ऐसे बहुत सारे निजी क्षेत्र के हैं, लेकिन भारत की ओर से प्राइवेट सेक्टर से ये पहला है। 100 5G प्रयोगशालाओं हेतु प्रायोगिक लाइसेंस मॉड्यूल किसको? IIT Madras को। 100 5G प्रयोगशालाओं के लिए ये मॉड्यूल की शुरुआत की गई है, जिसकी शुरुआत सचिव नीरज मित्तल द्वारा की गई है। विद्यार्थियों और स्टार्टअप समुदायों के बीच 5G प्रौद्योगिकियों में दक्षता और जुड़ाव पैदा करना इसका मेन उद्देश्य है। और कुछ बातें जैसे कि CAR T cell therapy, एक मिनट, CART ऐसे लिखा जाता है, CAR T cell therapy, CAR T cell therapy इसको बोलते हैं। ये UPSC में 2 बार पूछा गया। यह थेरेपी विज्ञान प्रौद्योगिकी अनुसंधान Bombay Tata memorial centre immuno act के सहयोग से विकसित किया गया है। इतना तो पहले ही पता होना चाहिए। राष्ट्रपति मुर्मू ने कैंसर उपचार के लिए देश की, भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी का शुभारंभ किया है। किस थेरेपी से? तो कार टी सेल थेरेपी ऐसा बोलेंगे, ठीक है। और कार टी सेल थेरेपी जो कैंसर इम्यूनोथेरेपी का उपचार है, कैंसर के उपचार के लिए कार टी सेल थेरेपी, ये याद रखना। अगर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कार टी सेल थेरेपी किस उपचार से संबंधित है तो क्या बोलोगे? ये बोलोगे cancer. Agni prime ballistic missile, ये अग्नि प्राइम अग्नि श्रृंखला की छठी मिसाइल है, ये लेटेस्ट सीरीज है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक। ये तो अभी मुझे पता चला, इससे पहले तो पता ही नहीं था। अग्नि प्राइम बैलिस्टिक मिसाइल, इसकी रेंज नहीं लिखा। देखो चाहे जितनी भी हो, अग्नि 5 की कितनी है? मोर देन 5000, तो इसकी कितनी होगी? ज़्यादा ही होगी। DRDO ने विकसित किया है। ओके, APJ Abdul Kalam द्वीप उड़ीसा में बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया, अग्नि 6। इसका रेंज ज़रा गूगल से कंफर्म करके कमेंट करके हमें बताइए कि अग्नि 6 की रेंज कितनी है। अग्नि 6 कहाँ गया? अग्नि प्राइम अग्नि श्रृंखला की छठी है, इसका रेंज कितना है ये बताइए। तेजस मैक 1A important है, HAL के द्वारा डेवलप किया गया, हल्का लड़ाकू विमान है और पूरी तरह स्वदेशी है, इसलिए इंपॉर्टेंट है।
भारत में टीबी का टीका जिसका नाम है MTB वैक क्लिनिकल ट्रायल किया गया। भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड और स्पेनिश फार्मास्यूटिकल कंपनी बायोफ्रेबी का नाम याद रखना, बायोफ्रेबी ये टीबी वैक्सीन से रिलेटेड है और इसके खिलाफ पहली ऐसी वैक्सीन है जिसका मानव स्रोत से तैयार किया गया है। और वर्तमान में बीसीजी वैक्सीन एकमात्र टीबी की वैक्सीन थी, तो अब बीसीजी के साथ साथ ये भी आ गया क्या, MTB वैक। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये बायोफ्रेबी के साथ भारत बायोटेक ने मिलकर डेवलप किया है और ये दूसरी है, पहली नहीं है। बीसीजी वैक्सीन पहले से काम कर रही है। फाइन। यूनिवर्सल एक्सप्लेसमेंट दिवस, ओके, विषय भाषा नेट और सार्वभौमिकता की दिशा में प्रोत्साहन लेने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रसारण मंत्रालय मेटी और National Internet Exchange of India NIXI द्वारा डेवलप किया गया। पुष्पक भारतीय इसरो के द्वारा कर्नाटक के चित्रदुर्गा में ये रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल है जिसको बार बार यूज किया जा सकता है। ठीक, चिनूक हेलीकॉप्टर से इसका सफल परीक्षण किया गया था। चिनूक, चित्रदुर्गा, रीयूजेबल, पुष्पक, इतनी बातें याद कर लेना। अपाचे, अपाचे तो अमेरिका से आया है ना। जोधपुर में पहला अपाचे लड़ाकू हेलीकॉप्टर विमान का स्क्वाड्रन स्थापित हुआ। अपाचे हेलीकॉप्टर का निर्माण अमेरिकी कंपनी बोइंग द्वारा किया गया था। बोइंग ध्यान रखना, ये पहले भी पूछा जा चुका है बोइंग का नाम। 3 सेमीकंडक्टर सुविधाओं की स्थापना कहाँ की गई? गुजरात के धोलेरा, असम के मोरीगांव, गुजरात के साणंद। तो साणंद, मोरीगांव, धोलेरा, साणंद, मोरीगांव, धोलेरा, ये बस 3 याद रखना और इसमें ज़्यादा आपको कुछ नहीं याद रखना। INX Agray व INX Akshay, ये Garden Reach Shipyard Engineers Building GRSE Kolkata द्वारा डेवलप किया गया है। युद्धपोतों की प्राथमिक भूमिका समुद्री सीमाओं में पानी के भीतर दुश्मनों की पनडुब्बियों का पता लगाना, ठीक है, टॉर्पीडोज का पता लगाना। Mission Divyastra, mission Divyastra multi independent targetable re entry vehicle है, बस इतना ही पता होना चाहिए। उड़ीसा के APJ Abdul Kalam island से परीक्षण किया गया। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहला निजी स्पेसक्राफ्ट, निजी शब्द पे ध्यान दो, इंपॉर्टेंट है। अमेरिकी company Intuitive Machine lander Odysseus चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड किया इसने और यह वहाँ के धूल का अध्ययन इसका करना है, ठीक है, दक्षिणी ध्रुव में धूल का। ये पहला निजी क्षेत्र है इसलिए इंपॉर्टेंट है। Intuitive machines Intuitive machines, intuition से इंट्यूटिव आप याद कर लीजिए, ठीक। का लैंडर, इसके लैंडर का क्या नाम है? ओडेसियस। ओडेसियस शेक्सपियर के किसी ड्रामा का करेक्टर है शायद ओडेसियस, ध्यान दो जरा, बताना मुझे। इनसैट 3DS ISRO द्वारा GSLV F-14 प्रक्षेपण यान द्वारा प्रक्षेपित किया गया। और मौसम संबंधी देखो इनसैट है ना, ये जितने इनसैट हैं ज़्यादातर वेदर से संबंधित ही काम करते हैं। Swati portal National Institute of Plant Genomic Research New Delhi द्वारा डेवलप किया गया है। Swati one science for women और टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन के लिए है। कौन कौन से सब्जेक्ट पे फोकस करेगा? विज्ञान, प्रौद्योगिकी, इंजीनियरिंग, गणित, चिकित्सा, महिला को नवाचार और टेक्नोलॉजी के फील्ड में उनको ज़्यादा प्रमोट किया जाएगा। शक्ति इलेक्ट्रॉनिक्स वारफेयर सिस्टम रक्षा मंत्रालय कहाँ? हैदराबाद में, तथा भारत इलेक्ट्रॉनिक्स BEL इसको बोलते हैं, BEL के बीच में इसका समझौता हुआ है, ठीक है। स्वदेशी है, इतना याद कर लीजिए काफ़ी है। TOI 715b super earth NASA के वैज्ञानिकों द्वारा अर्थ से 137 प्रकाश वर्ष दूर इस ग्रह की खोज की गई। तो ये एक प्लैनेट है और यह सूर्य से छोटा है, ठंडा है, मूल तारा एक लाल बौना है, ठीक है। इसे रेड ड्वार्फ लिख के आएगा, ऐसे लाल बौना नहीं लिख के आएगा, ये गूगल ट्रांसलेशन के then है, अदरवाइज इसे रेड ड्वार्फ कहते हैं, हिंदी में भी रेड ड्वार्फ लिख के आएगा। ये रहने योग्य है, कमाल की बात यह है, इसलिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। TOI 715b रहने योग्य है, इसीलिए इसका नाम है सुपर अर्थ, इसीलिए इसका नाम है सुपर अर्थ। ये पृथ्वी से 15 गुना 1.5 टाइम्स बड़ा है, मतलब 1.5 गुना बड़ा, और यह पानी के लिए अनुकूल है, इसलिए रहने के लिए अनुकूल है, पानी के लिए अनुकूल है, ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई तरह से पूछा जा सकता है, स्टेट एग्जाम में, UPSC में, कई जगह, कई जगह पूछा जाएगा, नोट करो, ठीक है। INS Sandhayak yard 3025 नौसेना डॉकयार्ड विशाखापत्तनम में INS Sandhayak को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया। ये देश का पहला और सबसे बड़ा सर्वे पोत है, सर्वे पोत, सबसे बड़ा सर्वे पोत कहाँ? प्रशांत क्षेत्र में। महाशक्ति के रूप में भारत की भूमिका को और मजबूत करेगा, ठीक है। स्वदेशी green propulsion system, green propulsion system को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, जिसको हम DRDO बार बार बोल रहे हैं, और प्रौद्योगिकी विकास निधि TDF के साथ विकसित किया गया है। ये पेलोड के माध्यम से लॉन्च किया जाएगा। एंड परियोजना है तो और बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, छोड़ो। स्वदेशी green propulsion system DRDO TDF आकाश NG missile, ये इंपॉर्टेंट है। DRDO के चांदीपुर एकीकृत परीक्षण क्षेत्र में नई पीढ़ी का आकाश NG सफल आकाश NG का परीक्षण किया गया। ये एक सतह से हवा में मार करेगा, ये न्यूज़ में था इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये मिसाइल स्वदेशी रूप से विकसित किया गया है और रेडियो फ्रिक्वेंसी रडार टेक्नोलॉजी का नाम जरूर याद रखेंगे। कमांड नियंत्रण संचार प्रणाली से युक्त है ये और बहुत ही होशियार प्रणाली के साथ इसकी मान्यता मिली है। Drishti 10 Starliner drone Adani defence aerospace द्वारा इजराइल की मदद से विकसित किया गया है। यह भारत का पहला स्वदेश निर्मित मानव रहित यान है, UAV, पहला स्वदेश निर्मित UAV है। ठीक है, सभी मौसम में उड़ सकने के लिए सक्षम है। अब देखो, मैंने आपसे बताया था कि जब अर्मेनिया अजरबैजान का युद्ध हुआ था, अभी नई बात है, बहुत पुरानी बात नहीं, 4-5 साल भी हुए होंगे ज़्यादा से ज़्यादा, 19-20, 17 से 19 के बीच की बात है, 2017 से 19 के बीच की बात है, जब अजरबैजान ने टर्किश ड्रोन की हेल्प से अर्मेनिया को बुरी तरह हराया था। तब भारत पर प्रश्न उठा था कि आपके पास कितने ड्रोन हैं, और उसके बाद आपने देखा कि कम से कम 3 स्वदेशी निर्मित ड्रोन अब तक हम लोग पढ़ चुके हैं, जिसमें अडानी का नाम जरूर याद रखना, ठीक है, चूँकि इसमें प्राइवेट कंपनी इन्वॉल्व है। Drishti 10 Starliner drone, Starliner केवल पूछ ले तब भी अडानी का नाम याद रखना, इसराइल का नाम याद रखना, ठीक है, सभी मौसम में उड़ सकता है ये भी याद रखना। Aditya L1 mission very important, ये इसरो द्वारा डेवलप किया गया है। सूर्य सन की स्टडी करेगा कहाँ पर, तो L1 जो इसमें लिखा है ना, ये लैग्रेंजियन पॉइंट 1 पे, ये लैग्रेंज पॉइंट 1 पर स्थापित किया गया है। ये एक हेलो होता है और इस ऑर्बिट में सफलतापूर्वक छप। अच्छा, ये कैसे काम करता है, देखो, जैसे कि मान लो ये है सन, ये है अर्थ, ठीक है, तो 5 पॉइंट होते हैं, L1, L2, L4, ये L3, L4 थोड़ा सा नोट करना, L3 यहाँ पे, L4, L5, ऐसे शायद ये 5 पॉइंट होते हैं, थोड़ा कंफर्म कर लेना, ये थोड़ा आगे पीछे हो। ये ऐसे पॉइंट होते हैं ना जहाँ पे दो प्लेनेटरी बॉडीज़ एक दूसरे की ग्रेविटी को बैलेंस करते हैं, जहाँ पे इस वजह से वहाँ पे कोई भी ऑब्जेक्ट स्टेबल तरीके से रह सकता है बिना ज़्यादा ऊर्जा को बर्बाद किए हुए, इसलिए लैग्रेंजियन पॉइंट इंपॉर्टेंट होते हैं, सन की स्टडी में काम आता है, ठीक है। ये L1 L2 में थोड़ा सा मुझे कन्फ्यूज़न है, ये L1 शायद ये है, L2 शायद ये है, एक बार आप लोग देख लेना, because I am accepting कि here I have some doubt, बहुत दिन पहले ये पढ़ा था। ICD-11 module morbidity codes, WHO ने दिल्ली में रोगों के अंतर्राष्ट्रीय वर्गीकरण, हाँ अंतर्राष्ट्रीय वर्गीकरण ये इंपॉर्टेंट है। ICD-11 modules के 2 के रूप में पारंपरिक चिकित्सा रुग्णता कोड जारी किया है। इसके साथ आयुर्वेदिक, सिद्धिक, यूनानी पद्धति पर आधारित रोगों से संबंधित डेटा व शब्दावलियों को ICD code में शामिल किया जाएगा। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है। ICD-11 इसलिए न्यूज़ में है।
X-ray polarimeter, XPoSat, ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें तो बाद में दी हैं। एक्सपोसैट इंपॉर्टेंट है, एक्सपोसैट नाम याद करो। इसरो ने पोलैरीमीटर का सफल परीक्षण किया। अमेरिका के बाद भारत ब्लैक होल और न्यूट्रॉन सितारों के अध्ययन के लिए सैटेलाइट भेजने वाला विश्व का दूसरा देश बन गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है एक्सपोसैट, ठीक है। भारत विश्व का दूसरा देश बन गया है। ब्लैक होल, न्यूट्रॉन स्टार, इन सभी चीज़ों का अध्ययन करेगा। आओ कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अच्छा एक और बात, एक्सपोसैट ऐसा ही लिख के आएगा, x ray polarimeter satellite, XPoSat, x-ray polarimeter satellite sat. Question solve करो आप। अमेरिका के बाद दूसरा है भारत। फाइन, सब ध्यान से देखो, क्वेश्चन सॉल्व करो, कर लोगे, इतना डिफिकल्ट नहीं है। यहाँ पे आपको लास्ट में सोल्यूशन मिल जाते हैं, तो इस तरह से आप इनको सॉल्व करेंगे। चलिए अब हम लोग खेल परिदृश्य करेंगे नेक्स्ट सेशन में। तो पार्ट 3 यहाँ पे हमारा ख़त्म होता है, पार्ट 4 यहाँ से हमारा शुरू होगा, ठीक है। सो the conceptual IAS से जुड़ें। किसी भी प्रकार की दिक्कतों के लिए, किसी भी प्रकार की दिक्कतों के लिए आप 8899707570 पर कांटेक्ट करें, व्हाट्सअप करें, PDF और अनेकों चीज़ों के लिए, कैसे प्री क्वालिफाई करें, कैसे सीसैट को टैकल करें, आपकी और भी इस प्रिपरेशन में जो भी पर्सनल प्रॉब्लम्स हैं आप उनको डील कर सकते हैं, एड्रेस कर सकते हैं। अपना टाइम फिक्स कीजिए, बात कीजिए। एग्ज़ाम क्वालिफाई करना आपके लिए ज़रूरी है। हाँ, मेंस के लिए UPPCS mains के लिए टॉपिक वाइज आंसर राइटिंग का प्रोग्राम चलेगा हमारे पास और उसे हम 50 दिन में पूरा करा देंगे। इसका फ़ायदा क्या होगा? इसका फ़ायदा ये होगा कि मेंस में अगर आपके जो भी डाउट्स हैं, जो एरिया छूटे हुए हैं, वो सब कुछ कवर करवा देंगे, ठीक। यूपी स्पेशल के लिए आंसर राइटिंग अलग से चलेगा, ये मैं आपको अभी से बता देता हूँ, एंड जीएस के लिए अलग से। यूपी स्पेशल के लिए अलग से मैं कोशिश करूँगा कि कम से कम 20 पेपर का एक पैटर्न, एक प्रोग्राम लेके आएँ और 50 पेपर का जीएस के लिए, ठीक है। तो चलिए खेल परिदृश्य हम कब कवर करेंगे लेक्चर नंबर 4 पे। लेक्चर नंबर 3 यहाँ से समाप्त होता है। Thank you.